नमस्कार दर्शकों, Ravindra Soni health and wellness में आपका पुनः स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस चैनल पर आपको स्वास्थ्य से जुड़ी हुई तमाम जानकारियाँ देखने को और सुनने को मिलती हैं। साथ ही हम आपकी चर्चा कराते हैं हर फील्ड के, चाहे वो आयुर्वेद हों, होम्योपैथ हों, एलोपैथ हों, उन फील्ड के जो एक्सपर्ट्स हैं, ताकि आपकी जो भी समस्याएं हैं उनका सीधे एक्सपर्ट से ही आपको समाधान मिल सके। आज हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं शहर के जाने माने आयुर्वेदाचार्य Dr. Ranjeet Narang जी से। रंजीत जी वर्तमान में श्री साई आयुर्वेद कॉलेज में और hospital में कार्यरत हैं, जो कि मानसरोवर ग्रुप से है। और आज हम उनसे चर्चा करने जा रहे हैं माइग्रेन को लेकर के। माइग्रेन एक बहुत बड़ी समस्या है और देश की बहुत बड़ी आबादी इस समस्या से पीड़ित है, चाहे वो युवा हों चाहे बड़ी उम्र के लोग हों, ये किसी को भी हो सकती है। तो आज हम जानेंगे Dr. Ranjeet Narang से कि ये समस्या एग्जैक्टली आयुर्वेद के दृष्टिकोण से क्या है, क्यों होती है, किस तरह के से इसका निदान किया जाता है और किस तरह के उपचार आयुर्वेद में उपलब्ध हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सर।
सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि माइग्रेन को आयुर्वेद में किस तरह से देखा जाता है या आयुर्वेद किस तरह से इस बीमारी की व्याख्या करता है।
माइग्रेन आज के समय पे अगर देखा जाए तो एक बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है, जो ना केवल बड़ों को बल्कि बच्चों को, हर सेगमेंट, हर आयु के लोगों को ये इफ़ेक्ट करता है। अब ये माइग्रेन की अगर हम बात करें तो एक सामान्य इस तरीके से कहा जाता है, this is a neurological disorders जो कि हमारे ब्रेन और नर्व्स कंडक्शन के सिस्टम पे डैमेजिंग फैक्टर्स के कारण ये इफ़ेक्ट होता है। अब ये इफ़ेक्ट किस कारण से हुआ, इसको आयुर्वेद दृष्टि से देखा जाए तो आयुर्वेद को इसको देखने की एक अलग नज़रिया है। जैसे कि हम सामान्य सुनते हैं कि कोई भी बीमारी अगर उत्पन्न हुई है तो आयुर्वेद में उसको पेट से रिलेटेड ज़रूर बताया जाता है। उसके पीछे का यहाँ पे मेडिकल रीज़न ऐसा है कि हम जो भी रीजंस देखें, मतलब जो भी हमारे लाइफस्टाइल चेंजेस हैं, इन लाइफस्टाइल चेंजेस के कारण, हमारे न्यूट्रिशन इफ़ेक्ट्स के कारण, हमारी ब्लड वेसल्स पे होने वाले इफ़ेक्ट और हमारी इस ब्रेन डेवलपमेंट के दौरान होने वाले जो भी इफ़ेक्ट्स होते हैं वो फाइनली स्टार्टिंग हमारी लाइफस्टाइल और पेट की हैबिट्स के कारण ही होते हैं और ये फाइनली जाके लीड करते हैं न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स। और ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स इस तरीके से जहाँ पे थ्रोबिंग या पल्सेटिंग इस तरीके का एक विशेष शिरःशूल या हेडेक होता है और इसी इस कैटेगरी के कारण, इसी स्पेशल प्रेजेंटेशन के कारण इसको माइग्रेन नाम दिया गया है।
जी, तो जैसा कि आपने बताया कि आयुर्वेद में कोई भी बीमारी की जड़ जो है वो पेट से शुरू होती है, फिर शरीर के बाकी अंगों में जाती है। आपने माइग्रेन के बारे में बताया कि यहाँ पेट से शुरू होकर के ये दिमाग की तरफ जाती है और दिमाग की वजह से वहाँ पल्सेशन और दूसरी जो समस्याएं होती हैं उससे ये समस्या उत्पन्न होती है। तो सर इसमें हम जानना चाहेंगे कि सामान्य सिरदर्द और माइग्रेन, इसमें किस तरह का अंतर आप देखते हैं और किस तरह से आप उसको आइडेंटिफाई करते हैं कि ये माइग्रेन है और ये सामान्य सिरदर्द है?
यस, ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सेक्शन है, इम्पॉर्टेंट प्रश्न है जो कई बार हमारे सामने आता है कि सर इसको सामान्य सिरदर्द कहें कि इसको माइग्रेन कहें। तो सिंपल सा अगर हम देखें तो माइग्रेन को आइडेंटिफाई करने के कोई ऐसे डायग्नोस्टिक पैथोलॉजिकल लैब्स नहीं है, जैसे हम ब्लड शुगर को चेक करते हैं या बीपी को चेक करते हैं, इस तरीके से यहाँ कोई ऑब्जेक्टिव टूल नहीं है। इंपॉर्टेंट आता है यहाँ पे होने वाले सब्जेक्टिव प्रेजेंटेशंस। तो ये जो शिरशूल है, जो हेडेक है, एक कॉमनली अगर मैं कहीं से आया, थक के आया, तो this is exertional, या आ, मेरे पास बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है और उसके कारण आज इरिटेशन हो रहा है, दैट मे बी द सामान्य हेडेक। लेकिन एक होने वाला विशेष प्रकार जहाँ पे इस हेडेक होने के पहले हमें पता चलता है, या जिसको हम बोलते हैं ऑरा प्रेजेंटेशन, या अगर किसी को ऑरा नहीं हो रहा है तो ये जो हेडेक का प्रेजेंटेशन है वहाँ पे पल्सेटिंग या थ्रोबिंग कोई मार रहा है, और ये भी सिर के एक तरफ पार्ट में, या इसके प्रेजेंटेशन के साथ किसी को वॉमिटिंग या दर्द का एक विशेष प्रकार जो आंखों के पीछे या सिर के एक हिस्से में होता है। तो कहने का मतलब है इस तरीके से एक विशेष प्रकार का सिर दर्द जो स्टार्टिंग होते हुए एक अवधि तक चलता है और ये रिकरिंग होता है, जब इस तरीके से विशेष प्रकार पाया जाता है तब हम उसको टैग देते हैं, yes this is the migraine. Important है कि माइग्रेन किसी और पैथोलॉजिकल कंडीशन के कारण तो नहीं है, इसके लिए ज़रूर हम दूसरे इन्वेस्टिगेशंस करके ये रूल आउट करते हैं कि यस ये किसी और कारण से ना हो करके ये माइग्रेन के कारण ही हेडेक हो रहा है।
तो सर जैसे आपने बताया कि इसके वैसे कोई मेडिकल मतलब डायग्नोस्टिक टूल्स नहीं हैं, लेकिन अभी आपने आखिरी में ये भी बताया कि कुछ ब्लड के इन्वेस्टिगेशन आप कराते हैं, तो ऐसे कौन से इन्वेस्टिगेशंस आप कराते हैं और इन इन्वेस्टिगेशन से क्या चीज़ सामने निकल कर आती है जिससे कि आप ये पता कर पाते हैं कि ये माइग्रेन की समस्या है?
यस, तो अभी यहाँ पे जैसे हम बात कर रहे थे कि डायग्नोस्टिक टूल की, तो डायग्नोस्टिक टूल हमें मदद किस में करते हैं कि माइग्रेन के अलावा और कोई सीरियस सिग्नल्स तो नहीं है। तो हमारे सामने यहाँ पे कुछ रेड फ्लैग साइंस आते हैं और रेड फ्लैग साइंस हमें ये बताते हैं कि ये माइग्रेन है भी या हेडेक है भी, तो आपको तुरंत से doctor को संपर्क करना चाहिए ये रूल आउट करने के लिए कि सच में ये माइग्रेन है या सामान्य हेडेक है या किसी और कारण से है जो हमें लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। तो उन रेड फ्लैग्स में सबसे पहले आता है कि अगर हेडेक के दौरान या हेडेक के साथ-साथ में आपको बीपी बहुत ज़्यादा रेज रहता है। दूसरा, ये हेडेक अचानक से आप बैठे हैं और कुछ काम कर रहे हैं और अचानक से ये हेडेक इतना तेज हो रहा है कि आपको कोई सॉल्यूशंस नहीं मिल रहा, this is the second thing.
थर्ड, जब आप सो रहे हैं और सोते ही उठते हैं तब अचानक से ये हेडेक या ये हेडेक आपकी नींद को डिस्टर्ब कर देता है, मतलब नींद में सोते सोते आपको हेडेक हो रहा है और आप उठ रहे हैं। तो ये कुछ रेड फ्लैग साइंस हैं जब हमें अलर्ट हो जाते हैं, अलर्ट करने का सिग्नल्स देते हैं कि यस, आपको यहाँ पे वेट नहीं करना है, ये सामान्य हेडेक है कि माइग्रेन है कि यहाँ पे कुछ और पैथोलॉजिकल कंडीशंस हो सकते हैं, जिसके लिए हम सीटी स्कैन से लेके होने वाले ब्लड इन्वेस्टिगेशन जिसमें ओवरऑल न्यूट्रिशनल स्टेटस एंड बाकी के ऑर्गन सिस्टम्स को आइडेंटिफाई करते हुए ये रूल आउट करते हैं कि ये रेड फ्लैग साइन है या हमें माइग्रेन को आइडेंटिफाई करते हुए उसके लाइफस्टाइल चेंजेस को देखते हुए माइग्रेन मैनेजमेंट की तरफ आगे बढ़ना है।
जी, तो सर मैं एक छोटे संक्षेप में जानना चाहूँगा, चूँकि हमारे वो टॉपिक से थोड़ा सा बाहर जा रही है वो चीज़, लेकिन फिर भी चूँकि वो हेडेक से जुड़ी हुई है, आपने बोला कि एक सामान्य सिरदर्द हो सकता है, दूसरा माइग्रेन हो सकता है और एक तीसरी कोई सी ऐसी कंडीशन हो सकती है जो आ, हमारे लिए लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकती है। तो इस कंडीशन में आप कौन-कौन सी चीज़ों को देखते हैं?
यस, अभी यहाँ पे अगर हम देखें तो जो भी हमारी इन्वेस्टिगेशंस आई हैं, सीटी स्कैन है, एमआरआई है, एक्सरे है, सोनोग्राफी है और इसके साथ होने वाले और प्रेजेंटेशंस, मतलब अगर किसी व्यक्ति को बीपी है, कोई ongoing existing pre disease condition है, मतलब किसी का डायबिटीज़ है या पहले कभी थायराइड के कारण या पहले कभी सिर के कोई चोट लगी हुई है, रिसेंटली कोई ट्रॉमा हुआ है, तो इन सब चीज़ों को हमें आइडेंटिफाई करना पड़ता है।
जी, तो सर इसके बाद चलेंगे कि आयुर्वेद में आ, किस तरह से इस समस्या का निदान ढूंढा जाता है। निदान से के साथ साथ मतलब उपचार की भी बात करना चाह रहा हूँ, निदान तो हमने डिस्कस कर लिया, तो इसमें किस तरह के ट्रीटमेंट्स आयुर्वेद में अवेलेबल हैं और क्या माइग्रेन को आयुर्वेद ट्रीटमेंट के ज़रिए पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है?
यस, बिल्कुल। अभी यहाँ पे हम बात करें कि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से सेगमेंट्स क्या है, तो इसके मुख्यतः चार चरण हो सकते हैं। तो ये चार चरण में सबसे पहले आता है कि हमारे डायग्नोस्टिक फैक्टर कि जैसे हम देखते हैं हमें किसी गाड़ी को रिवर्स करना है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमारी गाड़ी कितना आगे गई है ताकि हम रिवर्स करें। ये डिपेंड करता है अब हमें कि डायग्नोसिस करते वक्त कि ये कितनी स्टेज पे है, मतलब अगर ये प्राइमरी इनिशियल स्टेज है, कुछ समय हुआ है, बहुत सारे बाकी मेडिकेशंस नहीं है, ये क्वालिटी ऑफ लाइफ को एक मीडियम सेगमेंट तक ही है या इंजेक्टेबल लेवल से हमें मैनेजेबल बहुत नहीं करना पड़ रहा है, मतलब इन सारी स्टेजेस को हम रिवर्स कर सकते हैं, बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है, तब हमारा उद्देश्य रहता है कि हम क्वालिटी ऑफ लाइफ को इतना इम्प्रूव कर दें कि आप एक बेहतर ज़िंदगी जी सकें। Okay.
जी सर, आपने एक, सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, आपने इसकी स्टेजेस की बात की, तो माइग्रेन की कितनी स्टेजेस आप देखते हैं?
Yes. यस, माइग्रेन की जब हम स्टेज देखते हैं तो that is mainly two types of stages, जहाँ पे इनिशियल स्टेज यानी अभी रिसेंटली इस तरीके से हेडेक के एपिसोड्स शुरू हुए हैं, कोई व्यक्ति आ जाता है कि सर मुझे एक महीने से शुरू हो रहा है और कोई कहता है कि सर मुझे एक दो साल से है।
जी।
तो यहाँ पे क्लिनिकल एक्सपीरियंस की जब हम बात करें तो थ्री टू फोर इयर्स तक अगर किसी को ये शुरुआत हुई है तो definitely this is the primary stage जिसको हम बहुत ईजीली मैनेजेबल कर सकते हैं।
जी।
सेकंड इंटरमीडिएट स्टेट, या जब हम कहें सेकंड स्टेज से मिड की स्टेज, जहाँ पे यहाँ पे लोगों ने पेन किलर्स लेकर के मैनेज कर दिए होते हैं, या चाय कॉफ़ी इतनी एडिक्शंस बढ़ा दी होती हैं, या कई बार वो कुछ ऐसी मेडिसिन्स लेते हैं जो कि रिकमेंडेड नहीं है। तो इस तरीके से जब हम मैनेज करते हैं तब हमें बहुत डिफ़िकल्ट स्टेज आ जाती है। क्यों? क्योंकि सिर्फ आयुर्वेदिक मेडिसिन, सिर्फ लाइफस्टाइल से काम ना चलते हुए हमें पंचकर्म थेरेपीज़ के साथ साथ बहुत एफर्ट्स मारने पड़ते हैं। Now the second later on stage, जिसको हम सेकंड स्टेज कहते हैं, उस स्टेज में जब हम देखते हैं कि इंजेक्टेबल पेन किलर्स चल रही होती हैं और उस इंजेक्टेबल पेन किलर्स के साथ भी मैनेज नहीं होता है, so this is the most difficult situations जहाँ पे हमारे सामने बहुत सारी डिफ़िकल्टीज आती हैं और इन डिफ़िकल्टीज़ को मैनेज करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट मदद चाहिए रहती है उस व्यक्ति की जो इसको ट्रीट करने के लिए इस आयुर्वेदिक पैथी पे चलना चाहता है। क्यों? क्योंकि हमें इसमें लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस के साथ, उसके पर्सनल डाइट के साथ हर एक चीज़ पे काम करना होता है। तब एक सिग्नल आता है कि सर आप रेस्ट्रिक्शंस आयुर्वेदिक में बहुत है कि ये मत खाओ, ये मत खाओ, बट इंपॉर्टेंट है कि अगर हमें कंप्लीट हेल्दी होना है, completely medicine free life situations की तरफ बढ़ना है, तो ये हमारी स्टेजेस हैं।
जी जी। जी, तो जैसा आपने बताया सेकंड स्टेज मतलब इसमें स्टेरॉइड लेवल की दवाएं स्टार्ट हो चुकी होती हैं क्या patient की?
यस, मतलब एंटी इन्फ्लेमेटरी या नर्व्स को कंडक्शंस को ब्लॉक करने के लिए इस तरीके से बहुत यस, सेडेटिव सेडेटिव्स
हम्म मतलब सेडेटिव भी कुछ लोग इस्तेमाल करने लगते हैं। हम्म ओके। तो सर अब आयुर्वेद में जो आप बता रहे हैं तो किन किन तरह से आपने जैसे बताया कि इसमें ज़रूरत पड़ती है तो आप पंचकर्म का भी इस्तेमाल करते हैं, तो हम एक एक ट्रीटमेंट की बात करेंगे कि किस तरह से आयुर्वेद, आपने बताया कि अलग अलग स्टेजेस होती हैं, आप उनको पहले आइडेंटिफाई करते हैं, तो उन स्टेजेस के हिसाब से आयुर्वेद में माइग्रेन का क्या ट्रीटमेंट आप करते हैं?
यस, बिल्कुल। तो जैसे हर किसी में सबसे पहले डायग्नोसिस इंपॉर्टेंट होता है, वैसे ही आयुर्वेद में निदान या diagnostic point of view important है। हम कहें कि कुछ भी या आयुर्वेद में मैक्सिमम चीज़ें कही गई हैं पेट से, लेकिन ये पेट से भी इंपॉर्टेंट है कि ये फैक्टर्स क्या आ रहे हैं। एग्जाम्पल, अभी मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस वाली कंडीशन में हूँ, तो ये स्ट्रेस भले मेरा ये फैक्टर है, लेकिन इस स्ट्रेस के कारण मेरे हार्मोनल चेंजेस होंगे, मेरे जो सिक्रीशंस होंगे वो पुअर होंगे। भले मैं क्वालिटी ऑफ थिंग्स खा रहा हूँ, लेकिन उसका एब्जॉर्प्शन होगा क्या? नहीं, यानी फाइनली लीड अप हो रहा है हमारे एब्डोमिनल से। तो ये ऐसे नंबर ऑफ फैक्टर्स हो सकते हैं। एग्जाम्पल, मेरी बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ है, मेरे खाने की क्वालिटी अच्छी नहीं है, या मैं चलते चलते खाता हूँ, या मैं जब खा रहा हूँ तब बहुत सारी बातें कर रहा हूँ, या इनके अलावा मेरी एक्सरसाइजेस नहीं है, मेरी फैमिली हिस्ट्री है। तो इस तरीके से नंबर ऑफ रीजंस होते हैं और इन नंबर ऑफ रीजंस को आइडेंटिफाई करते हुए एक चीज़ पे हमें ध्यान देना है कि जो भी हम खा रहे हैं वो न्यूट्रिटिव जाए, ताकि जो न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस हम कर रहे थे, ब्लड वेसल्स की हेल्थ और हमारे ब्रेन डेवलपमेंट की कंडीशन, ये फर्स्ट इनिशियल अच्छा हो। अब जैसे ही हम इसको देखें तो अब अगला आता है कि हमारी लाइफस्टाइल चेंजेस, मतलब योगा शायद हम सब लोग बहुत सारे तरीके से करते होंगे, लेकिन इन योगा को भी करने की कितनी तरीके हैं, कितने लेवल्स तक करना चाहिए, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अभी हम बैठे हुए हैं तो हमारी सबकी पल्स अलग-अलग चल रही है, सबकी पल्स अलग-अलग चल रही होगी, मतलब किसी की 70, किसी की 75, 80, 90। तो क्या सभी में भ्रामरी प्राणायाम या कपालभाति इज गुड? नहीं, यहाँ पे कंडीशन वाइज समझते हुए हमें कितनी देर के लिए, कितनी लेवल्स के लिए ये लाइफस्टाइल चेंजेस करते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो ये तो एक एग्जाम्पल था। लाइफस्टाइल चेंजेस में हमारे सुबह को उठने से लेके रात को सोने तक हमारी स्लीप क्वालिटी कैसी है, मतलब मैं कितनी बार उठता हूँ या सोने गया तो मुझे कितनी देर में नींद आई। तो सेकेंड स्टेप की लाइफस्टाइल चेंजेस हम करते हैं। अब इन लाइफस्टाइल चेंजेस को करते हुए थर्ड स्टेप पे या थर्ड सेगमेंट जो ट्रीटमेंट का रहता है उसमें रहता है कि आपकी माइग्रेन की स्टेज को देखते हुए यहाँ पे इनिशियल कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन्स की मदद ली जाती है और इन आयुर्वेदिक मेडिसिन्स की मदद लेते हुए अगर कंडीशन बहुत आती है या बहुत एग्रेसिव कंडीशन है, बहुत लेटर ऑन स्टेज है, तो यहाँ पे फोर्थ पंचकर्म की कुछ थेरेपीज को एड ऑन किया जाता है, जहाँ पे detoxification as well as regeneration and rehabilitation, इन तीनों थेरेपीज के सेगमेंट्स को कवर किया जाता है, जिसमें शायद आपने नाम सुना होगा कॉमनली, जैसे शिव जी के ऊपर धारा गिरती है जिसको हम शर्य धारा कहते हैं।
शिरोधारा। हाँ
एक अभ्यंग, मतलब आपके इस एनालिसिस के बाद आपके बॉडी टाइप के हिसाब से, आपके बायो टाइप के हिसाब से एक ऑयल सिलेक्ट होता है और उस ऑयल को अभ्यंग के रूप में जब हम अप्लाई करते हैं तो ये हमारे न्यूरोवैस्कुलर सिस्टम को ठीक करता है, जो हम कहें कि नाइट्रिक ऑक्साइड लेवल को ठीक करता है, ताकि हमारी ब्लड वेसल्स की फ्लेक्सिबिलिटी ठीक हो और ये फाइनली जाके लैंड अप करता है हमारे माइग्रेन के रिपेयरमेंट या माइग्रेन के मैनेजमेंट में। तो ये हुई चार स्टेजेस जिस तरीके से हम माइग्रेन को मैनेज करते हैं।
जी जी। तो सर अब इसके बाद हम इसके प्रिवेंटिव मेजर्स की बात करेंगे कि आपने निदान बता दिया, उपचार बता दिया, इसके कारण बता दिए, हमने इसके सिम्टम्स भी डिस्कस कर लिए। अब बात आती है कि बिसाइड्स मेडिसिन्स हमें किस तरह की लाइफस्टाइल अपनानी चाहिए जिससे कि मतलब उसमें आप खान पान भी बता सकते हैं, साथ में दूसरे जो फैक्टर्स हैं जो आजकल आप देख रहे हैं कि स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है, लेट नाइट लोगों को जाग रहे हैं, खान पान आपने बताया ही है, तो सारी चीज़ों का अगर हम कॉम्बिनेशन देखें तो उन तरह के सारे लोगों को भी हमें शामिल करना होगा, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोग हैं जो रात को भी जिनको काम करना होता है, तो उनके लिए क्या घरेलू उपाय आप बताएंगे जिनसे को अपना करके इस कंडीशन को वो कंट्रोल में रख सकते हैं और साथ में वो मेडिकेशन से उन अपने प्रोग्रेस कर सकते हैं उसको ठीक करने की तरफ।
बिल्कुल। यस, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न हमारे सामने आया सर। ये भी आ, कहते हैं कि prevention is always better than cure, कि क्योंकि हम कितने भी एफर्ट्स करें, कितना भी सारी वर्किंग करें, वो शायद दिक्कत होती है और इसीलिए पहले जाता है प्रिवेंटिव। और आयुर्वेद का मूल उद्देश्य भी यह है कि जो व्यक्ति हेल्थी है उसके हेल्थ को बनाए रखना, ये फर्स्ट उद्देश्य है। और अगर किसी कारण से आप हेल्दी नहीं हैं तब आता है सेकेंडरी कि आपको हेल्दी बनाने के लिए हम मेडिसिन का सजेस्टिव करें।
जी।
तो यहाँ पे प्रिवेंटिव की जब बात करते हैं तो दिनचर्या, ऋतुचर्या या जिसको हम लाइफस्टाइल के रूप में समझते हैं, ये सारे के सारे सेगमेंट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब इन सारे सेगमेंट्स पे हम बात करें तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक मतलब जन सामान्य के रूप में और एक दूसरा आता है वर्क टू वर्क स्पेसिफिक। जैसे अभी एक विचार हमारे सामने आया कि सर किसी की नाइट शिफ्ट है तो क्या करेंगे, तो फिर से यहाँ पे आपकी जो शिफ्टिंग है उसको हम पर्सनलाइज समझ करके पर्सनलाइज प्लान करते हैं कि आपकी लाइफस्टाइल आइडियल क्या हो सकती है ताकि आपको ये दिक्कत ना हो। और सेकंड सेगमेंट आता है कि एक जन सामान्य के लिए हम सबकी क्या होनी चाहिए। तो हम सबके लिए सुबह को उठने से लेके रात को सोने तक, खाना खाने से लेके पानी पीने तक, दातुन मतलब जो हम ब्रश करते हैं वो ब्रश कौन सा करना चाहिए, नहाना खाने के बाद चाहिए कि खाने के पहले चाहिए, यहाँ पे जो हम मील्स ले रहे हैं किसके लिए मल्टीग्रेन है, किसी के लिए सिर्फ गेहूं की रोटी एडवाइजेबल है, इन सारी चीज़ों को हम समझ सकते हैं। बट एक चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप अपनी न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस को हेल्दी रखना चाहते हैं तो दो उपाय आप ज़रूर अपनाइए। और दो उन उपायों में सबसे फर्स्ट आता है कि आप सुबह को मॉर्निंग में 15 minute at least brisk walk जरूर कीजिए खाली पेट। This is the first most common preventive measure not only for migraine but आयुर्वेदिक दृष्टि से सभी चीज़ों के लिए एक बहुत अच्छा उपाय है। And the second most important कि आप अपने खाने में किसी ना किसी फ्रेश वेजिटेबल्स या फ्रेश लीफी कंटेंट्स को आप शामिल किए, जैसे आपके यहाँ पे धनिया की चटनी के रूप में हो सकता है या आपने पुदीना की चटनी के रूप में हो सकता है, जो कि फ्रेश ग्रीन लीफी चीज़ें हैं उनको आप किसी चटनी के रूप में अपने भोजन में ज़रूर शामिल कीजिए। तो ये दो एक ऐसे उपाय हैं जो हर किसी व्यक्ति के लिए हैं। 15 मिनट से ज़्यादा करना है कि नहीं करना है, फिर से अगेन बात आ जाती है स्पेसिफिक आज के आपके शरीर की कंडीशन क्या है, उनको देख के ये स्पेसिफिक व्यक्तिगत हम मेजरमेंट अपना सकते हैं। लेकिन सामान्य तौर पे ये दो को आपने अपना लिया तो डेफिनेटली हम प्रिवेंट रह सकते हैं और जिनको है भी तो वो भी धीरे-धीरे करके इससे बहुत अच्छा बेनिफिट ले सकते हैं।
तो thank you so much doctor साहब, आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आज हमारे दर्शकों को माइग्रेन को लेकर के दे दी है। और माइग्रेन एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में देखा जा रहा है और हर दूसरा तीसरा व्यक्ति इसकी कंप्लेंट करता हुआ नज़र आता है कि साहब मुझे ये प्रॉब्लम हो रही है। तो निश्चित रूप से आज का जो वीडियो है वो देख करके दर्शकों के दिमाग में माइग्रेन को लेकर के जो प्रश्न होंगे उनके उत्तर मिल जाएंगे। इसके बावजूद अगर आपकी कोई क्वेरीज है, आपको लगता है कि हम इस इंटरव्यू में कुछ चीज़ों को कवर नहीं कर पाए हैं, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में उसको लिख करके भेज सकते हैं। doctor साहब से जब हम अगली मुलाकात करेंगे तब कोशिश करेंगे कि आपके प्रश्नों के उत्तर ले सकें। आज का एपिसोड हम यहीं समाप्त करेंगे और doctor साहब से विदा लेंगे। doctor साहब बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for coming.
धन्यवाद सर, धन्यवाद। Thank you, thank you.